कल हमने कुछ रू प्रकरण के बारे में पढ़ा था कि रू हो जाता है अलग अलग वर्णों के स्थान पे रू हो जाता है। जैसे सम में म था, सम उपसर्ग के म के स्थान पे रू हो जाता था। कब? यदि उसके तुरंत बाद सुट हो तो। अब जो रू हुआ है, यह रू का एक प्रकरण है, आठवें अध्याय के तीसरे पाद में है प्रायः। आठवें अध्याय के तीसरे पाद में पहला ही सूत्र देखेंगे, अगर अष्टाध्यायी आप रखे हैं तो निकाल के अभी कंफर्म करके देख सकते हैं, वह रू प्रकरण का प्रारंभ होता। आठ तीन एक नंबर सूत्र निकाल के देख सकते हैं। वह रू प्रकरण का सूत्र है। कोई बोलेगा कौन सा सूत्र है?
मातु वासु।
मतु वसो रू संबुद्धौ संछंदसी।
मतु असो रू संबुद्धो। मतु असो रू, वहाँ रू लिखा होगा मोटे अक्षरों में, लिखा है ना?
जी जी।
वहाँ से रू प्रकरण का शुरुआत होता, उसके तुरंत बाद कौन सा सूत्र है? अत्रानुनासिक पूर्वस्य तुवा।
पूर्वस्य तु
इस रू प्रकरण में, ये जो रू का प्रकरण शुरू हुआ है, उस रू से पूर्व वाला जो स्वरवर्ण है वह अनुनासिक हो जाता है विकल्प से। और चौथा नंबर सूत्र होगा अनुनासिकात परोनुस्वार।
जी।
अनुनासिक के बाद क्या होगा? अगर अनुस्वार नहीं होगा, अनुनासिक नहीं होगा तो अनुस्वार आगम होगा। ये सब हम कल जान चुके थे। विकल्प से दो रूप हमने कल बनाया था। उसी प्रकरण को थोड़ा आगे ले चलते हुए आज का सूत्र है पुमः खय्यम परे। इस सूत्र को मैंने पदच्छेद करके लिखा है, आपके सामने खय्यम परे डबल या लिखा होगा। ई को यणचि करके इसमें जोड़ के आप लिख सकते हैं। ई के स्थान पे यह कर दीजिएगा तो पुमः खय्यम परे वो सूत्र बन जाएगा। मुझे समझाना है इसलिए मैंने पदच्छेद करके अलग लिखा है। पुमः मतलब पुम होना चाहिए। क्या होना चाहिए?
पुम होना
पहले क्या हो, ऐसा, ये सूत्र का अर्थ ऐसा है, पुम हो, उसके तुरंत बाद
चाहिए।
खय हो और उसके तुरंत बाद अम हो।
अम
बस यही सूत्र है का अर्थ। पुम हो, उसके तुरंत बाद अम पर खई हो। अम पर खई मतलब ऐसा खय हो जिसके पर में अम हो, ठीक है ना?
उसके अम जी।
अम परे खई, ऐसा खर खय हो। खय प्रत्याहार मतलब क्या होता है? कुल दस वर्ण है, आप गिन लेंगे। हर एक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण, ख फ छ ठ थ, ये हर एक वर्ग का दूसरा हो गया।
जी।
फिर च ट त क प, ये हर एक वर्ग का पहला वर्ण हो। तो खय प्रत्याहार में कुल कितने वर्ण आते हैं? दस।
यानी पुम हो, पुम के तुरंत बाद खय प्रत्याहार के दसों वर्णों में से कोई भी वर्ण हो, पर वह ऐसे तैसे न हो, उसके तुरंत पर में अम होना चाहिए। अम पर वाला खय होना चाहिए। ठीक है? उसके तुरंत बाद में क्या हो? अम। ये तीन सीरियल याद रखना। सबसे पहले पुम, उसके तुरंत बाद खय और उसके तुरंत बाद अम। अम मतलब
स्वर स्वर
स्वर
वो अम मतलब अयुण के अ से शुरू करके यम गण नम तक।
स्वर आ जाएगा अंतस्थ हा।
स्वर वर्ण आएँगे, अंतस्थ वर्ण आएँगे, अनुनासिक आएँगे और ह आएगा।
स्वांग। उन्नीस
यानी नौ स्वर वर्ण, ह य वर ल, ये पाँच, और यम गण न, ये पाँच।
चार पाँच पाँच दस
कुल उन्नीस वर्ण इसमें आ जाएँगे अम में। तो यानी पुम हो, उसके तुरंत बाद इन दस वर्णों में से कोई वर्ण हो और उसके तुरंत बाद इन उन्नीस वर्णों में से कोई वर्ण हो। तो पुम के माँ के स्थान पे रू हो जाता है। बस वही बात है। पहले जैसी आगे की पूरी प्रक्रिया है, पुम के जो माँ है उसके स्थान पे क्या हो जाएगा? रू हो जाएगा। ये सूत्र का अर्थ है। यहाँ पर भी उसी उसी सूत्र से, ये भी अष्टाध्यायी में देखेंगे तो आठवें अध्याय के तीसरे पाद में ही है ये पुमः खयम परे सूत्र। सूत्र नंबर क्या है? नौ दस के आसपास होगा।
आठ तीन छः आठ तीन छः
छः है। छः नंबर का सूत्र है यह। आगे नश्छव्य प्रसान भी है है ना?
सात
तो ये जो सूत्र है, ये इसमें भी रू की अनुवृत्ति आती है। आती है ना? मतवसो रू सूत्र से।
पाँच
तो ये क्या करता है? पुमः रू, ऐसा होगा। पुमः रू। पुम के अंतिम वर्ण के स्थान पे क्या हो जाएगा? रू होगा। रू होगा ना? तो इस माँ को हटा के हम रू लिख दे। ठीक है। क्या होगा अगली स्थिति में? अभी पहले क्या होगा? पहले ये देख लीजिए। पहले ऐसे होगा, इस नियम को हम एक काम करते हैं, इस नियम को थोड़ा सा इसे ऊपर ले जाके रख देते हैं। ठीक है? और अब ऐसे देखिएगा यहाँ, क्या है? है पुम, और उसके तुरंत बाद है कोकिलह। पुम और कोकिलह। इसमें अब कल के पढ़े हुए प्रायः सभी नियम लगेंगे, केवल एक नियम आज का नया लग रहा है। ठीक है ना? ये क्या, कौन सा नियम अभी हमने पढ़ा? पुम हो, उसके तुरंत बाद खय हो। देख लीजिए का है वो खय में आता है कि नहीं आता है। देख लीजिए आता है ख फ छ ठ थ च ट त क, है ना?
क
खय प्रत्याहार में ये आता है क, और उसके तुरंत बाद अम है, ओ अम में आता है।
ओ है
देख लीजिएगा आई ऊण सूत्र से यमगणनम सूत्र के बीच में ये ओ है, ए ओ, ए ओंग में है ना? तो ये अम है। पुम तुरंत बाद खय, तुरंत बाद अम। ऊपर का नियम अप्लाई हो रहा है ना, तो पुम के म के स्थान पे क्या करना है? रू करना है ना।
क्या हो गया? पु, रु, कोकिला। ऐसा ही होगा ना? कोकी कहा नहीं, कोकिला। पुम, कोकिला। होगा ना? अब इससे तुरंत पहले हमने एक सूत्र पढ़ा था, अत्रानुनासिक पूर्वस्य तो रू हुआ है ना? तो रू के तुरंत पूर्व जो स्वर वर्ण है वह अनुनासिक हो जाता है। रू के तुरंत पहले जो स्वर वर्ण है वह क्या हो जाएगा? कल ये देखा था ना हमने, तो क्या हो जाएगा? रू जब के पहले वर्ण पहले वाला वर्ण क्या हो जाएगा? अनुनासिक होगा, तो ऐसा होगा। पू रु रू का र ही समझ लीजिए बचा है। रू का क्या बचा है? र। उपदेश अनुनासिक से संज्ञा होकर तस्य लोपा से लोप हो गया है। पुम र कोकिला। अब ये जो अनुनासिक हुआ है वो कैसे हुआ है? किस सूत्र से?
उत्तरोन
अत्र मतलब इस रूप प्रकरण में पूर्वस्य पूर्व स्वर वर्ण का अनुनासिक हो जाता है विकल्प से।
अत्र
तो जब अनुनासिक नहीं होगा तो क्या होगा?
अनुस्वार।
अनुनासिक नहीं होगा तो कल हमने ये देखा था एक वैकल्पिक रूप, अनुस्वार हो जाता है।
अनुस्वार
अनुनासिकात परो नुस्वारः।
हम्म, अनुस्वार।
तो पूर्ण कोकिला, ये बिना अनुनासिक वाला यानी अनुस्वार वाला विकल्प में मिलेगा। यानी जब अनुनासिक नहीं होगा तो अनुस्वार वाला मिलेगा, ठीक है ना? पूर्ण कोकिला, ये अनुनास अनुस्वार वाला, ये अनुनासिक वाला यानी चंद्रबिंदु वाला, स्पष्ट है। अब खरवसाने विसर्जनीय लगेगा ना,
हम्म।
रेफ हो, रेफ के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो अथवा अवसान हो, रेफ के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो अथवा अवसान हो, यानी कोई भी वर्ण ना हो, तो रेफ के स्थान पे विसर्ग हो जाता है। विसर्जनीयस्य नहीं, खरी खरवसान और विसर्जनीय सूत्र से, ठीक है ना? खरवसान और विसर्जनीय सूत्र कल हमने देखा था। उस सूत्र से क्या हो जाएगा? र के स्थान पे विसर्ग होगा तो क्या हो जाएगा?
विसर्जन। हम्म।
पुं कोकिलः होगा ना। और दूसरा ये अनुनासिक अनुस्वार वाला पुंह कोकिलः। अब कल ही हमने एक और वार्तिक भी पढ़ा था,
सम।
सम पुम का नाम सो वक्तव्य।
वक्तव्य।
सम पुम और क, कान कान तीन देखा था ना, सम पुम और कान।
हाँ सम का।
के विसर्ग के स्थान पे स हो जाता है।
स
हो जाता है ना?
हम्म
तो यह सम का नहीं है, पर पुम का विसर्ग है।
हम्म हम्म
पुम का विसर्ग है ना? तो उस पुम के विसर्ग के स्थान पर भी क्या हो जाएगा?
स स हम्म
होगा ना? तब विसर्ग के स्थान पे हम स करके लिख देंगे, ऐसा वाला रूप बनेगा। ये पुम है ही, विसर्ग को स कर दिया और कोकिला जोड़ दीजिए। पुंस कोकिला, ये वाला बना। और वैकल्पिक रूप कैसा होगा? ये चंद्र बिंदु नहीं, अनुस्वार वाला, पुंस कोकिला। विसर्ग के स्थान पे स ले आए हैं, पुंस कोकिला, यही दो दिया है ना।
हम्म
ये रूप स्पष्ट है। तो पुमः खय्यम परे केवल इतना ही कहता है, पुम हो, उसके तुरंत बाद खय हो, उसके तुरंत पर में अम हो, अम पर वाला खय हो। तो पुम का क्या हो जाता है? रू हो जाता है। एक बार वृत्ति पढ़ लेंगे, क्या लिखा है वृत्ति में?
अम्पर हम परे खई पुमोरु
अम परे खई पुमो रु।
हम परे
पुंस कोकिला।
हाँ, अम परे खई पुमो रूह।
कुमोरु
अम परे खई, ऐसा तो ऐसा खय न हो, अम पर वाला हो।
आम परे
खय यहाँ विशेष्य है और अम पर उसका विशेषण है।
विशेष
खय जो है ना, कैसा होना चाहिए? अम पर वाला होना चाहिए, यानी खय के तुरंत पर में अम होना चाहिए। ठीक है, तो क्या हो जाता है?
रू
रू हो जाता है। पुम के म के स्थान पे क्या होगा?
रू कुमोरु
रू हो जाएगा। ठीक है ना, तो क्या होगा?
जी।
अब ये पुम पुम रू हो गया, और जब रू है उसके तुरंत पहले अत्रानुनासिका पूर्वस्य तुवा से विकल्प से अनुनासिक, और जब अनुनासिक नहीं होगा तो अनुस्वारात पर अनुनासिकात पर अनुस्वार, अनुस्वार वाला भी अनुनासिक वाला भी, दो रूप। और र को आप क्या करेंगे? विसर्ग करेंगे। विसर्ग के स्थान पे संपुम का नाम सो वक्तव्य से स करके पुंस कोकिला अनुनासिक वाला और पुंस कोकिला, ये
पुंस कोकिला।
तो सर ये सा रू का बात करता है क्या?
स,
क्योंकि उसमें रू के स्थान पर अनुनासिक और अनुसार नहीं होता।
वासर ही करता है ना।
नहीं ऐसा स सजुसोरु क्या कहता है? स सजुसोरु स और सजुस को रू करता है ना।
जी।
हाँ।
यहाँ स और सजुस कहाँ है?
और रू तो वो भी करता है ये भी कर रहा है।
हा?
पुम और हाँ।
तो ये पुम के म को रू कर रहा है ना, वो स को रू करता है, तो दोनों का कार्य क्षेत्र अलग है।
सजिस सजिस की करता है।
वो स और सजुस को रू करता है, ये पुम के
हाँ।
ये पुम को
म को रू कर रहा है ना। रू होने के बाद फिर वही प्रक्रिया लगती है, पर इस वाले रू में
सूत्र अलग है ना।
हाँ।
ये जो रू प्रकरण है आठवें अध्याय के तीसरे पाद वाला, सजुस रू वाला नहीं, इस रू प्रकरण में रू से पूर्व में अनुनासिक हो जाता है।
हम्म।
सजुस रू में ऐसा नहीं है,
नहीं।
वही नहीं होता वही बात।
ठीक है ना।
हम्म,
अत्र अनुनासिका, अत्र कहा है ना, इस प्रकरण में,
बस ये दो जगह।
और जगह में।
और मतलब इस प्रकरण में जितने सूत्र हैं रू करने वाले, अभी और सब आएँगे सूत्र। आठ तीन में जितने सूत्र हैं, आठवें अध्याय के तीसरे पाद में जो रू करने वाले सूत्र हैं, उस रू प्रकरण में रू से तुरंत पहले अनुनासिक करना है और अनुसार विकल्प से करना है।
विकल्प।
सभी उसी प्रकरण में स्पष्टता इसीलिए पाणिनि जी दिए हैं। ये जो उसने भी सूत्र देख रहे हैं हम, सभी सूत्र आठ तीन के आसपास के, आठ तीन के ही हैं, आठवें अध्याय के तीसरे पाद के, है ना?
हम्म।
तो ये स्पष्ट है, इसको पुमः खयम परे में हो जाएगा, अम परे खई पुमो रू।
कुमोरु।
अम पर वाला खय हो तो पुम के म के स्थान पर रू हो जाता है। रू होगा उसके बाद क्या करना है वो आपको पता है। तो इसको मिटा दें। इसके तुरंत बाद कौन सा सूत्र है? नश्छव्य प्रसान, ऐसा होगा।
प्रसाम।
उसका भी सूत्र का मैं केवल अर्थ लिखता हूं, यहाँ नह पदच्छेद लिखता हूं। छवि, नह छवि
अप्रसाम।
अप्रसान, नह छवि अप्रसान, सूत्र आपके सामने लिखा है वो देख सकते हैं। तो नह छवि अप्रसान ये उसका पदच्छेद है। नह मतलब नकारांतात, ठीक है ना। और ये सूत्र कैसा है देख लीजिए, आठ तीन सात है ना।
हम्म।
इसके तुरंत पहले का आठ तीन छह सूत्र कौन सा था?
खई हम्म।
अमपरे था ना। उसमें जो अमपरे विशेषण लगा था वो अमपरे इसमें भी विशेषण अनुवृत्ति आएगी, ठीक है ना। तो नस छवि अमपरे अप्रसान, ऐसा पूरा अमपरे एक विशेषण जुड़ेगा और मतु वसो रू सूत्र से रू की अनुवृत्ति आ रही है, ठीक है ना। तो रू और अमपरे ये दो इसमें सूत्र के अर्थ में जुड़ जाएगा, जुड़ेगा ना, है ना। अनुवृत्ति उन दो शब्दों की आ रही है, उन दोनों को जोड़ेंगे तो इस सूत्र का पूरा अर्थ ये होगा ऐसा, न प्लस ये छवि मतलब क्या है, कोई छवि फोटो नहीं, छव प्रत्याहार, छव प्रत्याहार, वो खय था ये छव हो गया, चार वर्ण काट दिए उसमें से।
प्रत्याहार।
खय और छव में क्या अंतर है, चार वर्ण कम हो जाए, है ना।
हम्म छः
ख फ और क प, ये चार काट दिए, ख फ काट दिए शुरुआत में और क प अंत में, यही ना।
हम्म।
तो चार वर्ण कट गए तो छह प्रत्याहार बन गया। पहले क्या हो, नौ हो, न हो, फिर उसके तुरंत बाद छह हो और उसके तुरंत बाद अम हो, अम परे छवि, ठीक, अम परे की अनुवृत्ति आ रही है।
तो वहाँ कैसा था? वहाँ पुम था, पुम के बाद खय था, खय के बाद अम था।
हम्म। अम था।
यहाँ पुम और खय बदल गया, न हो और छवि हो। पुमः खई, ऐसा था ना?
हम्म।
पुमः खई का विषय अब यहाँ वो विषय बदल के आ गया, न छवि।
छवि।
ठीक है ना?
हम्म।
पुमः खई के बदले यहाँ क्या आ गया, न छवि। और वो अम्परे था, अम्परे का कोई विकल्प यहाँ नहीं आया, इसलिए अम्परे यहाँ आ गया, अनुवृत्त होकर। तो न छवि अम्परे अप्रसान। अप्रसान मतलब प्रसान शब्द को छोड़कर कोई नकारांत हो। ठीक? अप्रसान मतलब इस शब्द को छोड़ दीजिए, प्रसान को छोड़ दीजिए, ये परेशान है बेचारा। ठीक है? इस प्रसान को छोड़कर और जो भी नकारांत शब्द हैं उसके तुरंत बाद यदि छव आता है और उस छव के तुरंत बाद यदि अम आता है तो न के स्थान पे रू हो जाता है।
और
ठीक है? तो न कैसा होना चाहिए? अम पर छवि होना चाहिए।
अप्रसार
ठीक? न के तुरंत बाद छव हो, छव के तुरंत बाद अम हो, पर वह न प्रसान का ना ना हो।
अम
ठीक? प्रसान वाला न न हो।
न
आप
ठीक? अप्रसान। अब समझ गए?
जी।
उदाहरण से देखेंगे। क्या इसका उदाहरण दिया है? अगले तुरंत बाद के सूत्र को पढ़ने के बाद उदाहरण देते हैं। विसर्जनीय से सा सूत्र होगा शायद।
नृन पे
चक्रिन त्रायस।
हाँ ऐसा है, देख लीजिए।
चक्री
शब्द क्या है? चक्रिन। ये नकारांत है ना? और तुरंत बाद क्या है? त्रायस्व। हे चक्रिन त्रायस्व। चक्रिन मतलब कौन है?
विष्णु भगवान।
विष्णु भगवान, जिनके हाथ में चक्र हो वो चक्री। त्रायस्व। यह नकारांत शब्द है ना?
हम्म।
इन प्रत्ययांत है, ठीक?
हम्म।
चक्रिन इन्हीं प्रत्यय है, अतः इन्हीं ठनु सूत्र से। तो इन और नकारांत है, उसके तुरंत बाद क्या है?
त्र
त्रायस्व में तीन वर्ण दिख रहे हैं, त्रा में तीन वर्ण है।
त
क्या क्या है? ता है, र है और आ है है ना त्रा में।
हाँ।
त के बाद रा अम
तो अब देखिए, यह नकारांत शब्द है, नह वाला तो लग गया।
हम्म।
तुरंत बाद देख लीजिए तव, त जो है वो छव में आता है कि नहीं?
आता
आता है।
छ, ख फ छ ठ त च में छ, ठ, थ, च, ट, त, छव प्रत्याहार का अंतिम वर्ण
त
ता
क्या है? त है ना?
जी।
तो छव में आ रहा है और उसके तुरंत बाद अम यानी र है। र में देख लीजिए अम में आता है।
आता है।
हयवरट सूत्र में र है, यमगणनम से पहले है है ना? तो तुरंत बाद में ये र है जो कि अम प्रत्याहार अयुण से शुरू होने वाले यमगणनम पर खत्म होने वाले अम प्रत्याहार के अंतर्गत र आता है और छव के अंतर्गत ता आता है। तो नियम लग रहा है ना पूरा? नकारांत शब्द हो, उसके तुरंत बाद छव हो, उसके तुरंत बाद अम हो तो न के स्थान पे रू हो जाता है। हो जाएगा? कर दें। तो न के स्थान पे हम रू करेंगे, क्या हो जाएगा?
चक्रीरु
च, क्री, रु, त्रायस्व। ठीक है ना? चक्री त्रायस्व। ये स्पष्ट है। अब यह जो रू है, उसी रूप प्रकरण वाला है ना, तीसरे, आठवें अध्याय के तीसरे पाद वाला है।
जी।
तो इस रूप प्रकरण में पूर्व पूर्व स्वरवर्ण अनुनासिक हो जाता है विकल्प से।
अत्रानुनासिक
ठीक है ना? कौन सा सूत्र है?
अत्रानुनासिक
अत्रानुनासिक पूर्वस्य तुवा। अत्र मतलब इस रूप प्रकरण में पूर्व स्वरवर्ण का अनुनासिक भेद प्रयुक्त हो जाता है। ठीक है? तो ये पूर्व स्वरवर्ण कैसा हो जाएगा?
अनुनाद।
यही कर दिए, अगला स्टेप नहीं लिखे। ठीक है ना? अत्रानुनासिका पूर्वस्य तुवा से ये पूर्व स्वरवर्ण पूर्वस्य स्वरस्य अनुनासिका प्रयुक्तव्य। पूर्व स्वर जो है, वह अनुनासिक के रूप में प्रयुक्त हो गया। तो क्या हो गया? चक्रीरु त्रायस्व। ठीक है ना? रू में से क्या बचता है?
रा।
रू में से रा बचता है ना?
अनुस्वार यहाँ नहीं करेंगे।
ठीक है। रू में से क्या बचता है? रा हलंत बचता है ना? उपदेश जनुनासिक से संज्ञा होके रा हलंत है।
जी।
ठीक है ना? तो अब क्या हुआ? चक्रीर त्रायस। और जब अनुनासिक नहीं होगा तो क्या होगा?
अनुस्वार।
चक्रीं
अनुनासिक नहीं होगा तो अनुनासिकात परो अनुस्वार नियम लगेगा, अनुस्वार वाला होगा। ठीक है ना? ऐसा। चक्री रु, है ना? रू का र। और आगे क्या है? त्रायस्व। ठीक है? चक्री त्रायस्व। ये दो बना। अब इसके बाद ये समझिए, विसर्जन, खर, खरवसाने विसर्जन यह तो लगेगा ना?
जी।
र के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई भी वर्ण आए अथवा कोई भी वर्ण ना आए। या तो र के तुरंत बाद क्या हो, या तो कोई वर्ण ना हो, और या अगर कोई वर्ण हो तो वह खर प्रत्याहार वाला हो। तो यहाँ देखिए र के तुरंत बाद क्या है? त है। इस जगह में भी र के तुरंत बाद क्या है? त है। तो खर में आता है ना, ख फ छ ठ थ च ट त, है ना?
हम्म।
खर में तेरह वर्ण है, उन तेरह वर्णों में से यह भी एक वर्ण है है ना?
जी।
तो क्या हो जाएगा? र के स्थान पे विसर्ग हो जाएगा। विसर्ग कर दें, ऐसा हो जाएगा।
जी।
चक्री है अनुनासिक वाला और उस पर लग गया विसर्ग, त्रायस्व, ठीक है, चक्री त्रायस्व। और विकल्प में क्या बनेगा? ये अनुस्वार वाला चक्री में, ये र के, इसके स्थान पे र के स्थान पे विसर्ग हो गया है, हुआ है ना? और त्रायस्व, ये किसने बोला था पता है? जब ग्राह ने गज को पकड़ लिया,
अच्छा रक्षा करो।
हे चक्री भगवान हमारी रक्षा करो, तब आए थे चक्र लेके रक्षा करने, चक्र त्रायस्व, त्रायस्व रक्षा करो, ठीक है। या और भी आप भी बोल सकते हैं चक्र वाले हमारी रक्षा करो, हम इस डूबे जा रहे हैं संसार सागर में। तो चक्री त्रायस्व ऐसा हुआ। अब हमें सूत्र समझना है जो तुरंत बाद का सूत्र दिया है, विसर्जनीय से सह। विसर्ग संधि पढ़ेंगे वहां भी यह पहला सूत्र यही मिलेगा। विसर्ग संधि का भी पहला सूत्र यही है और हल संधि में भी यह सूत्र एक बार दिया गया है। तो संक्षेप में यही हम इस सूत्र को अच्छे से समझ लेते हैं, वहां हमें कठिनाई नहीं होगी, ठीक है ना। यह सूत्र क्या कहता है? विसर्जनीय से सह, तुरंत क्या लिखा होगा?
जी।
खरी, केवल खरी लिखा है ना, बस।
खरी। जी।
खरी मतलब खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो उसके तुरंत पूर्व में आने वाले विसर्ग के स्थान पे स हो जाता है, ठीक है।
खर सह
तस्मिन नीति निर्दिष्ट पूर्व से समझ में आया है ना। तो खरी, खरी में सप्तमी निर्देश है, सप्तमी के तुरंत पूर्व में यानी खर के तुरंत पूर्व में आने वाले विसर्जनीय सह, विसर्जनीय के स्थान पे स हो जाए। संक्षेप में निष्कर्ष इतना है कि पहले विसर्ग हो,
बाद में।
विसर्ग के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो, ठीक है ना, खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो।
जी।
अंत में जब आप और कुछ नियमों को पढ़ेंगे विसर्ग संधि के, तो आपको ये पता चलेगा कि सभी वर्ण नहीं, उस खर प्रत्याहार में भी हम सात वर्णों को रिजेक्ट कर देते हैं। सात वर्णों के लिए और अलग-अलग नियम आते हैं। क ख प फ के लिए अलग नियम आएगा, पोह कपोच।
ओ
कपूर
और श श तीनों स के लिए वो आएगा नियम वासरी।
तीनों से
ठीक है?
वही
तब वो निषेध कर देगा। पर संक्षेप में ये समझिए कि विसर्ग के, के तुरंत बाद विसर्ग जो है उसके तुरंत बाद च छ त थ ट ठ। च छ त थ ट ठ। इन वर्णों में से छह ही वर्णों में से कोई वर्ण आता है तो विसर्ग के स्थान पे क्या हो जाता है?
स
ठीक है? विसर्ग यहाँ देखिए त आ रहा है ना? खर के अंतर्गत आता है। अभी खर ही समझिए विसर्ग के बाद खर हो तो विसर्ग के स्थान पे क्या हो जाता है? स। और आगे के नियमों को हम बाद में समझेंगे। ठीक है? तो क्या हो गया? विसर्ग के स्थान पे क्या हो जाना चाहिए? स हो जाएगा ना?
स हो जाए।
लिख दें। चक्री त्रायस्व। देख लीजिए जो विसर्ग था उसी के स्थान पे हमने सा करके लिख दिया है। यहाँ भी विसर्ग है, उसके तुरंत बाद खर प्रत्याहार का वर्ण है। तो विसर्ग के स्थान पे क्या कर देंगे? चक्री त्रायस्व। यही दो रूप आपके सामने पुस्तक में लिखा होगा। लिखा है ना?
हम्म।
चक्रिंग अनुनासिक वाला और चक्रिंग अनुस्वार वाला। ठीक है? तो ये दो रूप कब बनेगा? नश्छव्य प्रसान कहेगा, नकारांत शब्द हो, उसके तुरंत बाद अम पर वाला छव हो, यानी छव प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्णों में से कोई वर्ण हो। छव में कितने वर्ण आते हैं कुल?
छः
छह वर्ण। छ, ठ, थ, क, प।
क
नहीं, ख, छ, ठ, थ,
चार
च च
च, ट, त। छ, ठ, थ, च, ट, त।
हम्म।
ये इतने वर्ण है छव में, है ना? तो वो छव प्रत्याहार का तुरंत कोई वर्ण हो तो क्या हो जाएगा?
न को
विसर्ग के स्थान पे मतलब वो न के जो न नकारांत शब्द है उस न के स्थान पे रू हो जाएगा।
न रू
रू के तुरंत पहले
अत्रानुनासिक
अत्रानुनासिक पूर्व से तुवा सूत्र से विकल्प से अनुनासिक हो जाएगा। और जब अनुनासिक नहीं होगा तो अनुनासिकात परवनुसारा से अनुसार वाला।
से
और फिर उसके बाद जो रू रू है, रू का रा है, उसको विसर्ग करेंगे। विसर्ग के स्थान पे विसर्जनीय से सह से सा कर देंगे।
सात।
विसर्जनीय से सह क्या कहता है? विसर्ग के स्थान पर स हो जाता है यदि उसके तुरंत बाद में खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो।
खर।
तो ये बन जाएगा दोनों रूप।
जी।
ये स्पष्ट है यहाँ तक।
तो यहाँ तक जो नियम हमने पढ़ा, पुमः खय्यम परे, अम परे खई, पुमोरु, ये याद है, पुम्स कोकिला। वहाँ तो पुम के लिए, पुम के जो विसर्ग हो गया था उसको सा करने के लिए कौन सा, उसको उसको क्या, र को विसर्ग किया, विसर्ग को सा करने के लिए कौन सा नियम आया?
ठीक आया था पुम सुम करे।
संपुम का नाम सो वक्तव्य।
हम्म,
वहाँ वो नियम आया
सो।
जी वहाँ वार्तिक।
वार्तिक।
जी।
पर यहाँ न छव्य प्रसान में भी जो न के स्थान पे रू हुआ था, उसके स्थान पे जो विसर्ग हुआ था, उसको विसर्ग के स्थान पे स करने के लिए विसर्जनीय सा।
विसर्ग।
ठीक है ना?
जी।
वहाँ पर भी विसर्जनीय से सह लग सकता था। पुंस कोकिला में आप सोचेंगे कि लग जाएगा।
हाँ सर।
पुंस और तुरंत बाद कोकिल का का है, का खर है है ना?
खर है खर है। हाँ।
तो उसके अनुसार विसर्जनीय से सा से सा कर देना चाहिए, पर नहीं होगा,
लगेगा।
क्यों कौन निषेध किया?
क्योंकि कुपोह कपौच वो इस विसर्ग को सा करने से रोक देगा।
अच्छा वो लग जा रहा। हम्म हम्म।
ठीक है, वो कहेगा कि जिह्वा मूलीय करिए।
हाँ जीवामूली करेगा।
ठीक है, इसलिए कुपोह कपौचा जो हम आगे सूत्र पढ़ेंगे वो वहाँ लग के रोक देता था, उसको रोकने के लिए संपुम का नाम सो वक्तव्य ऐसा वार्तिक बनाना पड़ा। ठीक है, ये स्पष्ट है, तो इसको मिटा दें। इसके बाद सूत्र कौन सा है?
सर इसमें दिया अभी अप्रसान किम?
हाँ,
प्रशांतनोति पदान्तस्य इति किम?
हम्म, प्रसान अप्रसान किम, सूत्र में अप्रसान क्यों कहा गया?
अंत। जी।
इस सूत्र का पूरी वृत्ति फिर से पढ़ेंगे, पूरी वृत्ति शुरुआत से नश्छव्य प्रसान के बाद
अम परे छवि।
अम परे छवि
अम परे छवि नान्तस्य पदस्य रुह।
पदस्य रू।
न तो प्रशान हाँ प्रशान का नहीं है।
हाँ ठीक है ना, छवि परे, अम परे छवि, अम पर वाला हो ऐसा छव, मतलब ऐसा छव प्रत्याहार का कोई वर्ण हो जिसके तुरंत बाद अम हो, तो नान्तस्य पदस्य नकारांत शब्द को रू हो जाता है, उसके अंतिम वर्ण न के स्थान पर रू हो जाता है, न तो प्रशांत शब्द से, प्रशांत शब्द को छोड़ दीजिए।
हम्म। अम न तो प्रशांत सब कुछ
ठीक, तो नश्छव्य प्रसान सूत्र जो है उसमें अप्रसान क्यों कहा गया? केवल नश्छवि सूत्र रखते तो,
तो सब प्रशान भी आ जाता।
प्रशान में ना का रू नहीं होगा।
नश्छवि रखते ना सूत्र, तो वो क्या कहता है कि सभी नकारांत शब्द के तुरंत बाद छव हो और उसके तुरंत बाद अम हो तो
हाँ। सभी नकार
हर
को रू करो।
तो उसको रूह हो जाएगा।
जगह कार्य होने लगे।
तो ऐसी स्थिति होती
प्रशान भी मन नहीं होता।
प्रशान और उसके तुरंत बाद क्या है, तनोति, ऐसी स्थिति है। यहाँ नकारांत शब्द है प्रशान न है, उसके तुरंत बाद छव प्रत्याहार का त है और उसके तुरंत बाद अम प्रत्याहार का आ है, है ना?
हम्म। हम्म।
तो अ है ना, तो क्या हो जाएगा? नश्छवि सूत्र से अगर अप्रसान नहीं होता तो इसके स्थान पे भी रू होता, रू होता ना,
चालू होता।
जी।
इसलिए अप्रसान कहा गया है। यहाँ नहीं होगा, यहाँ प्रशांत तनोती वैसे का वैसा रहेगा, है ना?
जी।
ना क्या प्रश्न किया? अप्रसान इति किम? अप्रसान होना चाहिए, ऐसा क्यों कहा? तो कहते हैं हम प्रसान वाला उदाहरण दे रहे हैं ना, प्रसान तनोती वहां नहीं हुआ,
जी।
अब देंगे।
ठीक। अप्रसान कहने का यही फल है कि प्रसान है अगर उदाहरण में तो वहां ना को रू नहीं होगा, वैसे रह जाएगा, प्रसान तनोती वही बनेगा, यही लिखा है ना
हम्म।
जी।
प्रसान। अब फिर इसके बाद क्या प्रश्न करते हैं?
पद पदस्येति किम्?
पदस्येति किम, पदांत होना चाहिए, ऐसा क्यों कहिए कि किसी शब्द का अंतिम वर्ण, किसी पद का अंतिम वर्ण न होना चाहिए, ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो उसका क्या उत्तर दिए हैं?
हन्ति।
हंति। ठीक, देख लीजिए, ऐसा है हन और उसके बाद तुरंत धातु क्या है? तिप तसझी वाला तिप प्रत्यय, ठीक, तिप तसझी सिप थस्थ वाले जो प्रत्यय है ना, तिप प्रत्यय का ती है, और हन क्या है? एक धातु है, धातु है ना।
धातु।
हम्म।
ये हन कोई पद नहीं है ना, नकारांत शब्द होना चाहिए, उसके तुरंत बाद छव हो और उसके तुरंत बाद अम हो।
नहीं।
यहां नकारांत तो है ये, और उसके तुरंत बाद छव का ता है और उसके तुरंत बाद अम का ई है, तीनों स्थितियां हैं, पर यह नकारांत शब्द नहीं है, नहीं है ना, पद नहीं है नकारांत।
हम्म। हम्म। स्थितियाँ नहीं है क्योंकि नहीं है पद नहीं है।
पद क्या है? पद तो पूरा जुड़ने के बाद जो बनेगा हंती, वह पद बनेगा, हन कोई पद नहीं है, नहीं है ना।
हम्म।
जी।
तो इसलिए हन एक धातु है, हंती, उसी का बनता हंती हतः घ्नंती,
हम धातु भी
घ्नन्ति
है ना।
जी।
तो वही जो हन है उसके तुरंत बाद जो त का छव का त है और अम का ई है, फिर भी यहाँ नश्छव्य प्रसान नहीं लगेगा, क्योंकि नकारांत पद होना चाहिए। यह नकारांत पद नहीं है, नकारांत धातु है, एक प्रकृति है, पद नहीं है ना। प्रत्यय इसमें सुओ सुओजस या ये सब कोई लगता तो
पद होता
पद हो जाता
पद बनता, ठीक है।
जी।
जी।
तो यह पद नहीं है, यह एक धातु है, तो हंती ही बन जाएगा।
धातु।
अब नश्छव्य प्रसान सूत्र स्पष्ट है।
जी।
इसके बाद क्या है?
दी
निरिन पे।
नृण पे, ये सूत्र समझ ले,
जी।
जी।
हाँ, इसी प्रकरण से संबंधित है इसलिए।
नृन पे। आजकल फ़ोन पे, गूगल पे चल रहा है, पाणिनि जी के जमाने में नृन पे था।
ग्रीन पे।
ठीक है?
जी।
तो ये
ऐसा वाला है ना।
ये वो पे वाला नहीं, पेमेंट नहीं करता है। हो सकता है आप इसको जान जाएँ तो ये पेमेंट आपको करा दे,
दिलाए।
मैसेज वाला है क्या?
आप विद्वान हो जाएँगे तो। ठीक है? तो नृन पे, ये सूत्र क्या कहता है? नृण हो, शब्द कैसा हो?
नहीं।
नकारांत होना चाहिए। नृण शब्द भी नकारांत ही है ना,
हम्म।
उसके तुरंत बाद छव होगा तो नश्छव्य प्रसान लगेगा, पर छव में पा तो नहीं आता है, नहीं आता है ना।
नहीं। नहीं।
तो नकारांत शब्दों में केवल एक शब्द को आरक्षण दे दिया, नृण को। ये नृ शब्द का द्वितीय बहुवचन है, बनता है ना, ना नरौ नरः नरम नरौ नृण, वही वाला है, द्वितीय बहुवचन। नकारांत पद बन गया है, नकारांत पद है, उसके तुरंत बाद अगर छव होता तो न छव्य प्रसान लगता है, छव और अम होता है ना।
जी।
पर अगर प हो तो नृण पे में देख लीजिए क्या उसमें अम परे की अनुवृत्ति आती है।
नहीं।
पे, पे में केवल क्या कहता है, नृण इत्यस्य क्या लिखा है पद वृत्ति,
रू वा पे। रू पे।
रुर्वा पे, केवल पे।
हम्म।
पर यहाँ एक एक चीज और जान लीजिए, रुर वा, इससे पहले जो था ना सब जगह रू नित्य हो रहा था, यहाँ रू
ये विकल्प।
विकल्प
विकल्प से हो रहा है। तो इसके लिए आप अष्टाध्यायी में एक बार कंफर्म कर लीजिए, देख लीजिए, इससे तुरंत पहले सूत्र कहीं रहा होगा उभय थर्क्षु, उभय थर्क्षु है ना, वह उभय था करता है।
जी है। आठ।
उससे पहले के जितने भी सूत्र हैं पुमा खय्यम परे नच्छव्य प्रसान इत्यादि, वह सब नित्य ही रू कर रहे हैं, पर उभय था, उभय था मतलब होता भी है नहीं भी हो, ठीक, दोनों तरह से, यानी विकल्पिक।
हम्म, दोनों होते हैं।
वहाँ से उभयथा की अनुवृत्ति आती है, इसलिए विकल्प से हो नृण पे में। नृण शब्द हो, उसके तुरंत बाद छव नहीं, केवल प, केवल नृण शब्द और केवल उसके तुरंत बाद प हो तो नृण के न को विकल्प से रू होता है, रू नित्य नहीं होता है, क्या होता है, विकल्प से रू होता है।
रू होता है।
ऐसा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? वृत्ति में यही लिखा है, यही अर्थ है, नृण हो प्लस प हो,
हम्म।
ठीक है ना, नृण हो प्लस प हो तो नृण के न के स्थान पे विकल्प से रू कर देना। चलिए ऐसा है, नृण प्लस पाही, नृण मतलब नरों की, पाही मतलब रक्षा करो, नरों की रक्षा करो, ठीक है ना।
किसी देवता से हम कह रहे हैं, देव नृण पाही, नरों की रक्षा करो। अब यहाँ पर क्या होगा? रू तो विकल्प से होगा।
जी।
क्यों? नृण पे सूत्र क्या कहता है? नृण हो उसके तुरंत बाद प हो।
ना के हाँ पा रू का जगह।
पे मतलब प, सप्तमी एक वचन है, पे है ना?
जी।
तो नृण के तुरंत बाद प हो तो नृण के न के स्थान पे विकल्प से रू करना है, ठीक है ना?
रू।
विकल्प से रू करना है तो जब रू नहीं करेंगे ऐसा भी हो जाएगा, हो जाएगा ना? पर जब रू करेंगे तो क्या होगा? होगा ना ऐसा।
जी।
और रू हुआ है तो रू के तुरंत पहले क्या है?
री।
री
रि।
उसको अनुनासिक होगा ना?
हाँ
अत्रानुनासिक पूर्व से तो हुआ, पूर्व को इस इंद्रिय को अनुनासिक होगा विकल्प से। और जब अनुनासिक नहीं होगा तो क्या होगा?
अनुसार।
ऐसा वाला होगा, अनुनासिकात परोनुस्वारः। ये रू का रा ही रखिए, ठीक, और पाही निर्प्राही, यहाँ भी रू के राह को ही बचा देते हैं केवल, ठीक है। अब क्या हुआ, दो तरह का बन गया।
जी।
यहाँ पर आप क्या करेंगे,
जी सर।
विसर्ग कर देंगे, हो जाएगा ना।
हम्म
जी।
यहाँ पर दूसरा नियम लगता है, तुरंत बाद का नियम पढ़िए नृण पे के,
प
कुप्पोह
कब
अप है। हम्म
है ना, कवर्ग पवर्ग का कोई वर्ण हो, कवर्ग पवर्ग का खर हो
जी।
हम्म
तो जिह्वा विसर्ग विकल्प से होता है। च अक पौच, अक पौच मतलब तुरंत बाद अगर जो वो है ना र, र को चलिए विसर्ग कर दीजिए, र के स्थान पे किससे विसर्ग कर देंगे? खरवसाने विसर्जनीय से विसर्ग हो जाएगा, विसर्ग कर देते हैं, फिर उसके बाद वो सूत्र लगाते हैं।
जी।
नहीं विसर्ग क्यों करेंगे अभी हम, नहीं करेंगे ना।
नहीं करें।
खरवसाने और विसर्जनीय क्या कहता है? खर अथवा अवसान हो तो विसर्ग होता है,
जी।
पर खर उसका बाधक ये हो जाएगा कुपो अकपौच।
कुपौ कपौच हाँ
वो कहता है जिह्वा मूल्य और उपधमानीय भी होता है। रू के तुरंत बाद कुप्पो कपौचा की वृत्ति क्या पढ़ेंगे, पढ़िए क्या लिखा है।
कवर्गे पवर्गे च विसर्गस्य प पौ स्त च द्विसर्ग।
हाँ ठीक है।
खाली
विसर्गस्य विसर्गस्य का है ना तो विसर्ग के ही स्थान पे कर रहे हैं।
हम्म।
तो पहले हम विसर्ग कर देते हैं।
हम्म
खरवसाने और विसर्जनिया से हम पहले क्या कर देंगे, इस र के स्थान पे विसर्ग कर देंगे और फिर आएगा पाही। यहाँ क्या कर दिया हमने, यहाँ भी विसर्ग कर दिया और पाही। विकल्प से हो रहा है ना।
जी।
और अब क्या होगा, एक रूप तो ये वाला सही बन गया था ना,
जी एक जीवा मूली
कुल पाँच रूप लिखे हुए होंगे, देख लीजिएगा,
जी चार चार
चार ही लिखा है,
जी।
ठीक है। विकल्प वाला नहीं, एक, एक विकल्प वाला ये वाला नहीं लिखा होगा फिर।
पाँच लिखा है लिखा है पाँच।
नहीं पाए
हम्म तो क्या होगा, अब विसर्ग हो गया।
दो।
हम्म।
इस विसर्ग के स्थान पे विसर्ग के तुरंत बाद कवर्ग पवर्ग का कोई वर्ण आता, कवर्ग पवर्ग का खर आता हो।
पाँच है।
कवर्ग पवर्ग का खर मतलब क ख प फ केवल। खर में कितने वर्ण है कुल देख लीजिए, लिस्ट बना के देख लीजिए, यहाँ लिखा होगा आ, कि लिख सकते हैं आप क्या, ख फ छ ठ थ च ट त क प श स स।
तेरह।
उसमें कु पु वाला कौन सा है, केवल क प ख फ है ना, यही चार वर्ण है।
जी। जी।
ये चार वर्ण अगर विसर्ग के तुरंत बाद आते हैं तो विसर्ग के स्थान पे क्या होता है, जिह्वा मूलीय और उपध्मानीय विकल्प से होता है, च होता है, मतलब जिह्वा मूलीय और उपध्मानीय भी हो जाता है।
जी।
किसके स्थान पे, विसर्ग के स्थान, विसर्ग के स्थान पे जिह्वा मूलीय और उपध्मानीय भी हो जाता है।
का जी।
ठीक है, तो विसर्ग है,
जी।
हम्म।
हम्म।
जिह्वामूलीय और उपध्मानीय भी होगा, यानी विसर्ग भी होगा, विसर्ग तो रहेगा ही।
हम्म।
तो अब ऐसा वाला भी रूप मिलेगा, ये चंद्रबिंदु वाला है, चंद्रबिंदु यहाँ छोड़ दिया था मैंने, ठीक है ना।
हम्म।
और अब देखिए नृ वैसा ही है, विसर्ग के स्थान पे क्या हो गया, ऐसा वाला चिन्ह, ये उपध्मानीय का चिन्ह ऐसे बनाते हैं, है ना, आधा विसर्ग, गोल होता तो पूरा विसर्ग होता है, आधा विसर्ग है, पाही।
जी।
ये क्या हो गया, उपध्मानीय हो गया, प है, ठीक है ना। अगर कवर्ग का कोई वर्ण होता तो जिह्वा मूल्य हो जाता, पवर्ग का वर्ण है पाफा तो उपध्मानीय होगा। अब देखिए क्या हो गया, नृ, ऐसा उपध्मानीय का चिन्ह ऐसे होगा, पाही।
ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही और ये भी सही। पाँच रूप यही लिखे हुए। पाँचों कैसे कैसे बने ये समझ लीजिए। ठीक है ना? पाँचों कैसे बने? पहले सूत्र जो हम पढ़ रहे हैं नृण पे, ये सूत्र कहता है नृण शब्द के तुरंत बाद प हो तो नृण के न के स्थान पे विकल्प से रू होता है। तो जब रू नहीं होगा तो ऐसा वाला बन जाएगा। बन जाएगा ना? पर जब रू हो जाएगा तो क्या होगा? नृण प्राही। और रू हुआ है तो इस रूप ये विशेष वाले रूप प्रकरण में है, इसलिए रू के तुरंत पूर्व को विकल्प से अनुनासिक होगा। विकल्प से अनुनासिक होगा तो जब अनुनासिक नहीं होगा तो अनुनासिकात परोनुस्वारा जो हम नियम पढ़े हैं उसके अनुसार अनुस्वार भी हो जाएगा। तो नृण पाही और नृण पाही हो जाएगा ना। अब इस र के स्थान पे र के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो अथवा अवसान हो तो र के स्थान पे विसर्ग हो जाता है। नृ पाही और नृ पाही, अनुस्वार वाला और अनुनासिक वाला दोनों हो जाएगा। अब यह जो विसर्ग है, इस विसर्ग के स्थान पे कुपोह कपौच क्या कहता है? विसर्ग हो। विसर्ग के तुरंत बाद चार वर्ण, केवल चार वर्णों को आरक्षण मिला, क ख प फ। विसर्ग के तुरंत बाद इन चार वर्णों में से कोई भी वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पे अगर क ख है तो जिह्वा मूल्य हो जाता है, अगर प फ है तो उपध्मानीय हो जाता है।
उपदमानी
ठीक है, तो ये नियम स्पष्ट है। विसर्ग, विसर्ग के तुरंत बाद क ख तो विसर्ग के स्थान पे जिह्वा मूल्य है, और विसर्ग, विसर्ग के तुरंत बाद प फ तो विसर्ग के स्थान पे उपध्मानीय। आकृति दोनों की एक ही है। जिह्वा मूल्य भी ऐसे ही आधे विसर्ग के आकार का बनता है। ये हो गया पूरा विसर्ग, इसमें से ऊपर का आधा काट दीजिए, नीचे का आधा काट दीजिए, यही लिखा है, है ना।
जी।
इसी को ऐसे करके गोल कर दीजिए, पूरा हो गया विसर्ग। आधा विसर्ग, अर्ध विसर्ग सदृश। हम संज्ञा प्रकरण पढ़ते थे तो वहां पढ़ा था ना कि अर्ध विसर्ग सदृश, वो क्या होता है? जिह्वा मूल्य और उपध्मानीय। ठीक है, तो ये इतना स्पष्ट है। आज इतना ही रखते हैं, इसके बाद के को हम इसके बाद के सूत्रों को कल देखेंगे।